जै मातादी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सर्व मंगलकारी शिरी शिद्धिगनेश व्रतकथा और ये व्रतकथा इस प्रकार है एक वार शौनकादी अठासी हजार इशियों ने शास्त्र वृता सूथ जी से पूछा कि हे सूथ जी महाराज सभी कारेों की निर् पर व्यमनस्य से अलगा तथा उदासिंता से अनुपलता कैसे मिल सकती है विद्यो पारजन वानेजे वैपार कृशी कर्म एवन साश को द्वारा अपने शत्रू पर विजय प्राप्त करने में कैसे सफलता मिल सकती है किस देवता की पूजन से मनुश्यों को अभिष्ट की प्राप्ती हो सकती है सूथ जी ने कहा कि जब कॉर्वो पान्डवों की सेना युद हितु सन्नद हुई तो कुंति नंदा निधिस्टी ने श्री कृष्ण से पूछा कि हे कृष्ण जी आप बताएं कि किस देवता की अराधना से हम निर्भीन विजय प्राप्त कर सकेंगे श्री किष्ण ने कहा कि आप देवताओं में प्रथम पूजे श्री गणिश जी का पूजन कीजिए उनकी पूजा से आप अपने राज्य को पा जाएंगे यह निश्चित है तब धिस्टीर के पूछने पर श्री किष्ण ने उन्हें सर्व मंगलकारी श्री श्री मयंती ने सिता जी की पुन्हाप्राप्ती के लिए रगुनाथ जी ने सिता जी के दर्शन के लिए हनमान जी ने गंगा जी को लाने के लिए भागी रत ने समुद्र से अमरित निकालने के लिए देवता था दैत्यों ने भी पहले सिद्ध गणेश की ही अराधना की थी और अपने कारयों में सफलता के भागी हुए थे जब गरुर ने देहराज की हाथ से अमरित कलश को छीन लाने के लिए स्वर की और धावा किया था तब उसने भी गणाध्यक्ष की ही अर्चना की थी मैंने भी रुकमणी हरन करने की इक्छा से भगवान गनेश जी की अराधना कि तब मैंने और रुकमणी ने श्री शिद्ध गनेश की पूजा की उसे प्रताब से हम पर्द्ध मने को फिर से प्राफ्त कर सके जब साम्भ को कुष्ट हो गया उस समय उसने अपने कुष्ट रोक की निवर्ति के लिए सिरीशिद्ध गणेश की अराधना किये थी जिससे उसे निरोकता प्राप्त हो गए जब साम्भ को की निवर्ति के लिए सिरीशिद्ध गणेश की पूजा करे तो वे जन जन मांतर में कभी वे धब्या का दुख नहीं जेलती गणेश जी के पूजन करने पर विष्णु महादेव सूरे पारवती और हुताशन आदी सभी देवताएं पूजित हो जाते हैं इसमें संदे नहीं है सूर जी कहते है कि है मुनी वरो भक्ति पूर्बक सरमंगलकारी शिरीशिद गणेश कवरत करने से सब संतुस्ठ हो जाते हैं श्री कृष्ण भगवान राजा से कहते हैं कि हे राजा ने धिस्टिर इस प्रकार भगवान गणेश का पूजन करने से तुम भी संगराम में अपने शत्रों को परास कर अपनी राजे संपत्ति को प्राप्त करोगे तब राजा धिस्टिर ने श्री कृष्ण द्वारब बता करें तो उस मंद भागी के भी मन के विचार सब कारें सिद्ध हो जाते इस पवित्र व्याखान को जो समाहित चित से सुनता है उस अथवा सुनाता है उसके सभी कारें सिद्ध गणेश की प्रसंता के से सिद्ध हो जाते हैं अब इस ब्रत कथा को सुनो एक बार की बात है एक धर्म प्रेमी दंपती भगवान गनेश का गुनगान करते हुए जैद शिद्ध गनेश जैद शिद्ध गनेश करते चले आ रहे हैं ते लिलावती नामिक अत्यान दुखी महिला ने उनके मुख से शिद्ध गनेश के अब हम स्वस्त दिखाई दे रहे हैं मैं बहुत दुखी हूँ कि पर मेरे दुख का निवारन का उपाय बतलाई है तब उस दंपती ने मुस्करा कर एक दुसरे की और दिखा और कहा कि हम सर्व मंगलकारी शिरी शिद्ध गनेश ब्रत कर रहे हैं जिनके करने से सारे दुख दूर हो जाते हैं यह सुनने पर उस लेलावती ने अनुना पुर्वा पूछा कि आविस्तार पूर्वा किस ब्रत का विधान मुझे समझाएं तो बड़ी किरपा होगी तब उन दोनन न बताएगी हम जो ब्रत कर रहे हैं वैसा भी ब्रतों में शेष्ट माना जाता है क्यो उसने सरल व्रत का वर्णन सो निलावती अत्यन प्रसंद हो गई और अगले ही बुद्वार से उसने सरमंगलकारी श्री शिद्गडेश का व्रत का करना आरम कर दिया देखते ही देखते उसके पती जिसका चरित्र ठीक नहीं था बिलकुल सुधर गया और अपनी पत्नी और परिवार को प्रेम पुर्वक साथ में रहने लगा उसकी साथ जो पहले से बहुत दुख देती थी उसमें अपनी बेटी की च्छबी दिखने लगी और उसका बहुत ख्याल रखने लगी उसको संतान का सुख नहीं था जिस पज़े से उसके ससुर भी बहुत चिंती रहते पर अंतु सर्मंगार कारेशे शित्यगडेश वरत्क रखने पर उसे सुंदर पुत्र की प्राप्ती हुई जिसके होते उसके घर में खुश्यों की बर्खा होने लगी और पती के कारुपार में भी उन्नती हुई और वे किराय के मकान छोड़का स्वैम की बड़े सर्व पन बंगले में रहने लगे और उसकी समाज में हर जगर पूछ परक बढ़ने लगी है सभी लोगों से इस महान वरत का प्रभाब बताने लगी और स्वैम भी हमेशा इफ्टरत का पारन करते रहे गणे जी के जैसे उसे समपन किया वैसे ही सभी को समपन करे जो पड़े अत इस प्रकाश रिशिद्ध गनेश वरत कथा सम्माथ हुई